दिल्ली में करोना के केस अब कम हो रहे हैं करोना की दूसरी लहर भी अब कम हो रही है थोड़ी आप सभी के सहयोग से लॉक्डाउन भी सफल रहा हमने पिछले कुछ दिनों में ऑक्सीजन के बेड भी खुब बढ़ाए हैं कली जी टी भी हॉस्पिटल के सामने 500 नए के बेड चालू किया हैं अब दिल्ली में आईसिउ और ऑक्सीजन के बेड की कमी नहीं हैं दिल्ली में वैक्सिनेशन पूरे जोर शोर से चालू हो गया है लोगों में खूब उतसा है मैंने खुद देखा है दिली सरकार के स्कूलों में जहां वैक्सिनेशन हो रहा है मैं गैकर्ज का धन्यवाद करना चाहता हूँ जो वैक्सिनेशन में लगे हुए हैं। अभी हम सवा लाख डोज रोज वैक्सिनेशन कर रहे हैं। इसको जलदी हम रोज तीन लाख से अधिक लोगों को वैक्सिन लगाना शुरू कर देंगेगे। हमारा लक्ष है कि आने वाले तीन महीने में सभी दिल्ली वालों को vaccination लगा दिया जाए लेकिन एक बड़ी समस्या आ रही है और वो है वैक्सिन की कमी की दिल्ली में हमारे पास अब केवल कुछ दिन के वैक्सिन बचा है और ये समस्या देश व्यापी है पूरे देश में इस वक्त वैक्सिन की भारी कमी हो रही है कुछ राज्य तो ऐसे हैं जहां वैक्सिन न होने के कारण अभी तक vaccination शायद शुरू भी नहीं हो पाया वैक्सिन की कमी देश के सामने इस वक्त बहुत बड़ी चुनोती बन गई है आज केवल दो कमपनिया वैक्सिन बना रही है ये दोनों मिलके महीने में केवल 6-7 करोड वैक्सिन बनाती है तो इस तरह तो हम देश के हर वैक्सिन को वैक्सिन लगाने में हमें दो साल से ज़्यादा टाइम लग जाएगा तब तक तो कोविड की पता नहीं कितनी लहरें आ जाएंगी, कितनी बरबादी हो जाएगी इसलिए जरूरी है कि हम भारत में वैक्सिन का पादन युद्ध स्तर पे बढ़ाएं और देश के हर नागरिक को अगले कुछ महीने में वैक्सिन लगाने की राष्ट्री यूजना बनाएं जब तक हर भारते को वैक्सिन नहीं लगती, तब तक ये जंग जीती नहीं जा सकती मैं आज एक सुझाव देना चाहता हूँ वैक्सिन बनाने का काम केवल दो कमपनिया ना करें कई कई कमपनियों को वैक्सिन बनाने में लगाया जाए केंदर सरकार इन दोनों कमपनियों से वैक्सिन बनाने का फार्मूला ले ले और उन सभी कमपनियों को दे दे जो सुरक्षित तरीके से वैक्सिन बना सकती है ऐसे कठिन समय में केंदर सरकार के पास पावर है कि वो ये कर सकती है वैक्सिन बनाने का फार्मूला सारवजनी करके उन कंपनियों को दे सकती है जो वैक्सिन बनाना चाहती है और यह सुनिश्चित किया जाए कि भारत में जो भी प्लांट वैक्सिन बनाने में सक्षम है उन सब में वैक्सिन का उत्पादन होना चाहिए और हर भारतवासी को वैक्सिन लगनी चाहिए यही एक तरीका है जिसके द्वारा हम जल्दी से जल्दी सबी भारतियों को वैक्सिन लगा पाएंगे आपको यादो जब पहली लहर आई थी हमारे देश में पीपी किट की कितनी किलत थी कितना संघर्ष करना पड़ता था पीपी किट लेने के लिए सोचो अगर उस टाइम के एवल दो कमपनियों को पीपी किट बनाने का अधिकार होता तो क्या आज देश में पीपी किट मिलते है लेकिन ऐसा नहीं हुआ आज कई भारते कमपनिया पीपी किट बना रही है इसलिए हम किसी और पे पीपी किट के लिए निर्भर नहीं है भारत में बहतरी इन इंडस्टिलिस्ट है हमारे पास दुनिया की सबसे बड़ी फार्मा कमपनिया है हम अपस विश्व के सर्विश्रेष्ट वैग्यानिक है मैं निश्चित तोर पे ये कह सकता हूँ कि यदि उन्हें अफसर दिया गया तो वे अपना भरपूर सहयोग देंगे वैक्सिन का उत्पादन करने वाली कमपनियों के लाब का एक अंश हम रॉयल्टी के रूप में उन दोनों कमपनियों को दे सकते हैं जिन्होंने मूल फॉर्मूले की खोज की है मुझे पूरा विश्वास है कि इस तरह हम अगली करोना की लहर के पहले भारत के हर नागरिक को सुरक्षा कवच प्रदान कर पाएंगे मेरा केवल एकी मकसद है कि किस तरह हम सब मिलकर हर भारते को करोना से बचा पाएंगे